Hello guys, Pranjal Mathur welcomes you to wscube tech YouTube channel. तो बेसिकली आज अपन इस सेशन में क्या बात करने वाले हैं, आज अपन इस सेशन में बात करने वाले हैं अपनी सूडो क्लास के बारे में। तो सूडो क्लास क्या होती है, ये कोई बेसिकली CSS की प्रॉपर्टी नहीं है, ये एक तरह के टारगेटिंग मेथड इसको बोल सकते हैं। तो सूडो क्लास क्या करती है, ये अपन को टारगेट करने में अपन को हेल्प करती है। तो टारगेट कैसे कि अपन ने किसी भी एक पर्टिकुलर टैग को अपन ने होल्ड कर लिया अपने हैंड में। ओके गाइस, तो अपन मैं चाहता हूं कि इसके टैग के अंदर कुछ और इंटीरियर टैग्स हैं, यानी कि टैग के अंदर टैग, जैसे कि मेरे पास एक डिव है उसके अंदर एक पैराग्राफ टैग है। ओके, तो मैं पैराग्राफ टैग को क्लास देने के बजाय मैं डायरेक्ट उसको ना टैग अपने डिव से टारगेट कर दूंगा कि तुझ में कुछ इस टाइप की प्रॉपर्टीज आ जाए। तो ये होती है अपनी सूडो क्लासेस। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं अपने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के साथ में और बाद में अपन चलेंगे अपने प्रैक्टिकल पर। तो गाइस अपन आज बात करने वाले हैं सूडो क्लास के बारे में। सूडो क्लास तो बेसिकली ये क्या करेगी, ये अपन को इंटीरियर में टारगेट करने में हेल्प करेगी। टारगेट किस वे में बात कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल ये मेरी एक डिव है, ओके, इसके अंदर मेरे पास कुछ पैराग्राफ लिखे हुए हैं। तो ये एक आधे पैराग्राफ है, मतलब कि कोई एक से दो तीन पैराग्राफ्स हैं। अब मैं चाहता हूं कि इन सारे पैराग्राफ्स में बिना क्लास दिए अपन कुछ इंटीरियर में प्रॉपर्टीज ऐड करें, यानी कि इस वाले पैराग्राफ का कलर, मतलब इसके फॉन्ट का कलर रेड हो जाना चाहिए, इस सेकंड वाले का यानी कि फर्स्ट पैराग्राफ का रेड हो जाना चाहिए, सेकंड पैराग्राफ का ब्लू हो जाना चाहिए और थर्ड पैराग्राफ का ग्रीन हो जाना चाहिए। तो ये अपन कैसे करेंगे, ये हेल्प करेगी अपन को सूडो क्लासेस, इन सबको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रॉपर्टीज हेल्प करेगी अपन को इसको देने में। यानी कि अपन पहले में अपन क्या कर रहे थे, अपन CSS के सेलेक्टर्स को यूज कर रहे थे, जैसे कि क्लास हुई, आईडी हुई, या डायरेक्ट अपन टैग को लेके बात कर रहे थे। ओके गाइस, तो अपन अब क्या करेंगे, अपन अपनी सूडो क्लास की हेल्प से अपन इनको इनके प्रेफर्ड कलर्स प्रोवाइड करेंगे। तो आप चाहो तो उसके डिफरेंट डिफरेंट कलर्स, बैकग्राउंड, उसके फॉन्ट की साइज, ये सारे आप चेंज करा सकते हो। अभी आप काम ये सारा classes, आईडी और टैग से भी कर सकते थे, पर अपन ने सूडो क्लास क्यों इंट्रोड्यूस करी, ये अपन ने इंट्रोड्यूस करी कि अगर मेरे पास एक डिव है और उसमें एट, कम से कम टेन पैराग्राफ्स हैं, तो मैं टेन अलग अलग classes नहीं बनाऊंगा। मैं क्या करूंगा, डायरेक्ट उसको एक ही डिव से टारगेट कर दूंगा अलग अलग पैराग्राफ को। तो ये पैराग्राफ को टारगेट किस तरीके से करेंगे, ये होती है अपनी सूडो क्लास की हेल्प से। ओके गाइस, तो शुरू करते हैं अपन अपनी सूडो क्लास को और साथ में अपन मेन रोल लेंगे अपने टैग सेलेक्टर का। ओके गाइस, तो CSS में अपन ने तीन सेलेक्टर्स की बात करी थी, class selector, ID selector and tag selector. तो अपन इस सूडो क्लासेस में टैग सेलेक्टर को लेकर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा।
तो चलिए गाइस अपन अपने एडिटर की तरफ चलते हैं और वहां पर जाके इन सूडो क्लास को यूज करते हैं। तो गाइस मैं आ गया हूँ सूडो क्लास के फोल्डर के अंदर और यहाँ पर एक index dot H T M L file पड़ी है मेरे पास। इसको मैं अपने एडिटर के अंदर ओपन कर रहा हूँ। html का स्ट्रक्चर यहाँ पर रेडी हो गया है मेरा html का स्ट्रक्चर। अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, एक डिव क्रिएट करूंगा। मैं इसमें एक भी क्लास यूज में नहीं लूंगा, मैं डायरेक्ट टैग टू टैग काम करूंगा। ओके गाइस, तो मैं इसलिए कर रहा हूं जिससे कि अपन को पता लग जाए कि कैसे कैसे अपना टैग वर्क करेगा। और इसके अंदर ले लिया है मैंने एक पैराग्राफ टैग। अब मैं wscube tech की वेबसाइट से एक पैराग्राफ लेकर आऊंगा। तो गाइस मैं आ गया हूँ wscube tech dot com पर और यहाँ से अपना कंटेंट ले रहा हूँ और यहाँ पैराग्राफ टैग में डाल रहा हूँ। और यहाँ पैराग्राफ टैग के अंदर मैंने अपना कंटेंट डाल दिया है। अब मैं क्या करूंगा, ऐसे ही दो तीन पैराग्राफ टैग और क्रिएट कर दूंगा जिससे कि अपन को इजी रहे कि अपन को कौन से पैराग्राफ टैग में अ, कौन सा कलर या क्या प्रोवाइड करना है। ओके गाइस, तो यहाँ पर फाइल को सेव कर कर मैं अपने ब्राउजर में ओपन करूंगा। तो यहाँ पर ये मेरी सारे आ, आ चुके हैं पैराग्राफ टैग और डिव। ओके गाइस, तो अब मेरा ये क्वेश्चन है कि अगर मेरे को इस सेकंड पैराग्राफ को मेरे को ब्लू कलर प्रोवाइड करना हो, यानी कि मैं क्या करूंगा, इसके अंदर जाकर सबसे पहले मैं यहाँ पैराग्राफ टैग में जाऊंगा और यहाँ पर मैं क्लास प्रोवाइड करूंगा अ सेकंड। ओके गाइस, तो ये अपना है अपना ट्रेडिशनल मेथड, यानी कि ये सारे अभी भी हैं, मतलब ऐसे ऐसा नहीं है कि ट्रेडिशनल मेथड यानी कि पहले यूज होते थे। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पर आके मैं क्या करूंगा, इसको कलर प्रोवाइड कर दूंगा। तो इससे क्या होगा, फाइल को सेव कर मैं ब्राउजर में रन करूंगा तो यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर कंटेंट मेरा ब्लू कलर में हो गया। ये तो अपन ने क्या किया, क्लास के थ्रू अपन ने अपनी कलर कॉल करवा लिया। अब मैं चाहता हूं कि क्लास भी यूज नहीं हो, तो इसकी हेल्प से, तो सूडो क्लास की हेल्प से अपन अपनी प्रोवाइड कर सकते हैं इसको एक कलर। कैसे, ये कैसे अवेलेबल होता है अपने पास? सबसे पहले अपन को देखना है कि ये जो पैराग्राफ टैग है, यानी कि ये वाला पैराग्राफ टैग, ये किस डिव के अंदर है, यानी कि किसके अंदर है। तो यहाँ पर लिखा है डिव, यानी कि डिव टैग के अंदर की साइड में आ, अपना जो पैराग्राफ है वो यूज में लेना है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर सबसे पहले डिव, ओके गाइस, और स्पेस करके पी, और इसके अंदर जो भी मेरे को अपना कलर देना हो वो मैं इसको प्रोवाइड कर दूंगा। File save and refresh. तो अभी क्या हुआ, इसने सारे के सारे ब्लू कलर कर दिए। अब मैं कोई भी कंटेंट इस डिव के बाहर लिखूंगा, यानी कि मैंने पी टैग और इसके अंदर कंटेंट, यानी कि मैं कंटेंट यहीं से ले लेता हूं।
तो गाइस आप देखोगे यहां पर अपन ने बोला था जो भी डिव के अंदर वाला पैराग्राफ हो, ओके गाइस, तो यहां पर क्या है, यहां पर है डिव स्पेस पी, यानी कि जितनी भी डिव होगी और उसके अंदर जितने भी पैराग्राफ होंगे उसको उसको कलर मिल जाएगा ब्लू कलर का। ओके गाइस, तो मैं क्या करता हूं, यहां पर अगेन एक डिव स्टार्ट करता हूं और इसके अंदर मैं अपना कंटेंट डाल देता हूं ये वाला, यानी कि इसके अंदर मैं अपना पैराग्राफ टैग डाल देता हूं। File save and refresh. तो हुआ क्या, इस वाला जो कंटेंट था ये भी ब्लू कलर का हो गया। क्यों? क्योंकि ये वाला जो पैराग्राफ है, ये वाला पैराग्राफ है एक डिव के अंदर, और अपन ने CSS में मेंशन कर रखा है जो भी डिव है, ओके गाइस, मतलब डिव के अंदर जो भी पैराग्राफ हो उसको ये प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करनी है। तो इसके अंदर मैं एक और फॉन्ट साइज इंक्रीज कर देता हूं, जैसे कि 25 पिक्सल्स। तो जितने भी डिव के अंदर पैराग्राफ थे उनकी फॉन्ट साइज कितनी हो गई, 25 पिक्सल्स। अब मैं यहां से मैं फॉर एग्जांपल के लिए डिव हटाऊं, फाइल सेव एंड रिफ्रेश। तो अभी के लिए इसने क्या करा, ये वाला जो पैराग्राफ था ये वाला अपने डिव में नहीं था, तो उसने ये वाले को टारगेट ही नहीं किया। तो इससे क्या हुआ कि यहां पर अपन को बार बार बहुत सारी classes कॉल करने की नीड ही नहीं हुई। यानी कि अगर मैं यहां पर कॉल करता, यहां पर एक अलग कॉल करता, यहां पर कॉल करता, यहां पर कॉल करता, मैंने क्या करा, यहां पर एक भी कॉल नहीं करी। ओके गाइस, अब मैं क्या करूंगा, इस वाले डिव को एक क्लास प्रोवाइड कर दूंगा फर्स्ट नाम की। तो आप नाम कुछ भी दे सकते हो क्लास का। अब मैं क्या करूंगा, यहां पर इस डिव की जगह ये क्लास ही कॉल कर दूंगा, और अब मैं कहीं पर भी डिव डालूंगा, यहां पर मैंने डिव डाली, ओके गाइस, मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो इसमें वो इफेक्ट नहीं आ पाएगा। यानी कि इस वाली डिव ने क्या बोला, जिसके पास भी क्लास फर्स्ट हो और उसके अंदर पैराग्राफ्स हो उनको ये वाली प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करनी है। ओके गाइस, अब मैं अंदर डिव स्पेस पी लिखता हूं और अंदर आ, इसका कलर चेंज करके रेड कर देता हूं। File save and refresh. तो अब क्या हुआ, अपन ने इस वाले में स्पेसिफिक कर रहा था कि मैं इस वाली क्लास को टारगेट कर रहा हूं, और इस वाले में मैंने बोला कि मैं सारी डिव को टारगेट कर रहा हूं। ओके गाइस, तो ये होती है अपनी Pseudo Classes. अब मैं एक नया स्ट्रक्चर रेडी कर रहा हूं। तो गाइस मैंने यहाँ पर एक छोटा सा स्ट्रक्चर रेडी किया है जिसके अंदर मैंने सिंपल और सिंपल पैराग्राफ टैग्स डाले हैं। यहाँ पर मैंने तीन पैराग्राफ टैग डाले हैं, इसको मैं इंक्रीज करके फाइव पैराग्राफ कर लेता हूं। तो अब क्या करेंगे, अब इसको मैं रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पर फाइव पैराग्राफ्स आ गए हैं। तो गाइस मैं चाहता हूं कि ये सिर्फ और सिर्फ इस थर्ड पैराग्राफ का कलर चेंज हो। अभी क्या है कि ये सिर्फ और सिर्फ पैराग्राफ टेक्स्ट के अंदर है। तो गाइज मैंने क्या करा है, अभी यहाँ पर एक छोटा सा स्ट्रक्चर रेडी किया है जिसको जिसके अंदर मैंने फाइव पैराग्राफ टैग्स डाले हैं। अब मैं चाहता हूं कि ये थर्ड वाला जो पैराग्राफ है इसका कलर चेंज होके ब्लू हो जाए।
अभी यहाँ पर फाइव पैराग्राफ है, फाइव पैराग्राफ है और मैं चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ इस थर्ड वाले का कलर चेंज हो, इस वाले का। ओके गाइस, तो अपन क्या करेंगे, अभी के लिए ये किसी डिव के अंदर भी नहीं है गाइस कि अपन इसको डिव के अंदर से टारगेट कर ले। तो अपन क्या करेंगे, डायरेक्ट इस थर्ड वाले को टारगेट करेंगे। कैसे टारगेट करेंगे, एक छोटा सा स्ट्रक्चर रेडी करेंगे अपन स्टाइल के अंदर, यानी कि अपन ने बोला paragraph tag. Okay guys, paragraph tag colon, अपन जैसे होवर करते थे, कॉलन होवर लिखते थे अपन और अंदर अपन अब प्रॉपर्टीज डालते थे। Okay guys, file save and refresh. तो मैं जिस भी पैराग्राफ पे आता था उसका कलर चेंज हो जाता था। तो यहां पर अपन होवर नहीं डालेंगे, अपन यहां पर डालेंगे N T H child, nth hyphen child, यानी कि ये क्या बोल रहा है, पैराग्राफ टैग। ओके गाइस, ध्यान से पढ़ना, ये बोल रहा है कि जिसका भी, आ, जिसको भी पी टैग हो, यानी कि paragraph tag colon nth child, उसको पता नहीं कि अपन किस चाइल्ड की बात कर रहे हैं, यानी कि अपन कौन से पैराग्राफ की बात कर रहे हैं, अपन किस पैराग्राफ को टारगेट कर रहे हैं, अब भी अपनी स्टाइल को पता नहीं है। तो अपन ने बोला एनथ चाइल्ड और एनथ हाइफन चाइल्ड, और इसके अंदर अपन डालेंगे अपन किस पैराग्राफ को टारगेट करना चाह रहे हैं। ओके गाइस, तो मैं चाह रहा हूं इस फर्स्ट पैराग्राफ को नहीं, सेकंड को नहीं, थर्ड को मैं टारगेट करना चाह रहा हूं, तो इसके अंदर मैं लिख दूंगा थ्री। तो बस इतना सा होता है कि अपन किस तरीके से टारगेट करते हैं अपने किसी भी एलिमेंट को। File save and open in browser. तो अब क्या हुआ कि इसने डायरेक्ट टू डायरेक्ट थर्ड वाला जो पैराग्राफ था वन टू एंड थ्री, सिर्फ और सिर्फ इसको ही कलर रेड दिया है, बाकी ये सारे डिफॉल्ट में ब्लैक चल रहे हैं। अब मैं चाहूं तो इसको अब फाइव भी कर दूं, फाइल सेव एंड रिफ्रेश, तो ये फिफ्थ वाले को कलर रेड कर देगा। अब मैं अंदर अंदर कोई सी भी प्रॉपर्टी डालूं, font size bold, every property is valid, तो इसने फॉन्ट के साइज को बोल्ड कर दिया। तो ये होता है अपने किस तरीके से अपन सूडो क्लास को टारगेट करते हैं। तो अपन ने अपनी आज के बारे में बात करें कि सूडो क्लास क्या वर्क करती है। सूडो क्लास होती है कि आप किसी से किसी को भी टारगेट कर सकते हो। तो ये तो मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया था, और अब साथ में मैं आपको एक एक्स्ट्रा CSS की प्रॉपर्टी बताऊंगा जिसका नाम है एस्ट्रिक। तो इस सारे को मैं इरेज कर देता हूं। तो गाइज मैंने सब कुछ इरेज कर दिया है। अब साथ ही साथ में मैंने यहाँ पर अपनी एक इमेज डाली है जिसका नाम है one dot J P G. Okay guys, तो अपन क्या करेंगे, इस इमेज को इनपुट करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको एक एक्स्ट्रा चीज बताऊंगा कि ये अपनी वेबसाइट में बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट में I M G tag और सोर्स का नाम वन डॉट जे पी जी, इसको एक विड्थ प्रोवाइड कर देते हैं आप फाइव हंड्रेड, या फिर इसकी ओपन ओरिजिनल विड्थ और हाइट ले लेते हैं। File save and open in browser. तो यहाँ पर मेरे पास इमेज आ चुकी है। ओके गाइस, अब आप गाइस नोटिस करोगे कि यहाँ पर जो गैप आ रहा है, ये तो मैंने दिया नहीं है ना, ये मार्जिन है ना पैडिंग है, तो ये गैप किस तरीके से आ रहा है और ये गैप क्यों आ रहा है, इसके बारे में अपन आज बात करेंगे। तो मैं स्टाइल में जाऊंगा और सिंपल और सिंपल स्टार जो अपने पास है, जो अपने स्टार होता है जिसको मल्टीप्लिकेशन का साइन है, वो लगाऊंगा और अंदर मैं इसको बोल दूंगा इसकी जो पहले से डिफॉल्ट में जो मार्जिन होती है, मार्जिन अब वो हो जाएगी ज़ीरो और पैडिंग जो है वो हो जाएगी अगेन ज़ीरो। ये क्या होता है, ये पहले से ही डिफॉल्ट में कुछ मार्जिन और पैडिंग लेके चलता है। File save and refresh. तो गाइस आप नोटिस करोगे जो अपना स्पेस आ रहा था टॉप और लेफ्ट साइड से वो बिल्कुल गायब हो चुका है। तो ये होता है अपने एस्ट्रिक का यूज। तो आज अपन ने बात करी थी Pseudo Classes के बारे में। तो आई होप कि आपको आज के सेशन में समझ आया होगा, जहां पर अपने Pseudo Classes के बारे में बात करी। Pseudo Classes अपने को तब वो करती है जब अपने सामने, जब अपने पास में बहुत सारे एलिमेंट्स हो और अपन उनको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स देने हो, तो अपन क्या करेंगे, सबको इंडिविजुअल classes देने से अच्छा अपन उसको उसके एनएच स्टाइल से कॉल कर लेंगे, या फिर अगर वो किसी, अ, किसी, अ, एलिमेंट के अंदर है तो अपन डायरेक्ट एलिमेंट के थ्रू उसको कॉल कर लेंगे। So guys, thank you for watching this video and don't forget to hit the subscribe button. Thank you guys.